हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया, जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ फ्री Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पे भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके यहाँ पे रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो चले दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों, यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो हम लोग बात करने वाले एक ऐसे स्टॉक के बारे में, मतलब हम कह सकते हैं जैसे कि मैं बहुत सारे वीडियोस बनाता हूं कि इनमें मतलब अभी इस स्टॉक में रहना मतलब अपने पैसे को पूरी तरीके से ही ख़त्म करने के बराबर है। हमें पता भी नहीं चलेगा कि कब ये कंपनी का शेयर रहेगा या नहीं रहेगा, क्योंकि बहुत ही बुरी खबर हम लोग को इस स्टॉक से रिलेटेड देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो सारा न्यूज़ क्या है वो भी देखेंगे, प्लस उसी के साथ साथ जैसे मैं बार बार कहता हूँ, जब भी एक नया रिटेल इन्वेस्टर बाजार में जुड़ जाता है उसको यही डर लगता है कि क्या मेरे पोर्टफोलियो में भी ऐसा स्टॉक रहेगा तो, तो वो भी मैं पैरामीटर आप लोगों को डेली बेसिस के ऊपर दिखाता हूँ, वो भी मैं आप लोगों को यहाँ पे डेमो दिखाने वाला हूँ। तो सारी चीज़ों को यहाँ पे कवर किया जाने वाला है, बस प्रॉपरली आप लोगों ने हर एक पॉइंट को यहाँ पे नोट करके चलना है। सो फिलहाल की बात करें तो बाजार में आप लोगों को पता ही है, वैसे तो गिरावट चल रहा है, सेलिंग देखने को मिल रहा है, बट इसके चलते जो स्टॉक्स बहुत ही बुरी तरीके से मतलब हम लोग को पिटते हुए देखने को मिल रहा है just because of an internal issue, वहाँ पे हम लोगों को फिलहाल फोकस देखने को यहाँ पे नहीं मिल रहा है। सो ऐसी एक स्टॉक की अभी हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं। एंड दोस्तों, आप लोगों को पता है कि कोई भी कंपनी अगर बंद होने के कगार के ऊपर यहाँ पे आ रही है तो डेफिनेटली वो कंपनी हम लोग को कोर्ट में रहेगा उसका मामला, ये हम लोग को यहाँ पे पता होगा। कोई भी कंपनी ऐसी रातों रात ऐसे नहीं बोलेगी कि चलो हम लोग बंद कर रहे, ताला लगा रहे और हम लोग जा रहे हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं दोस्तों। ये सारी चीज़ें हम लोग को कोर्ट में होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाती है। सो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ दोस्तों, जब भी मैं कोर्ट की बात करता हूँ और कोई भी कंपनी बंद करने से रिलेटेड बातें सामने आती है तो एक नाम बार बार सामने आ जाता है, इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड 2016। यस, ये मैंने बहुत बार आप लोगों को बताया, ये कानून से रिलेटेड बातें हैं, जो लोग लॉ करते होंगे उनको ज़रूर ये पता होगा, राइट। ये जब से आया है तब से बहुत सारे कंपनीज के ऊपर हम लोग को ताला लगते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। बहुत ही अच्छी खासी फास्ट प्रोसीजर हम लोग को फिलहाल तो देखने को मिल रही है। सो पहले हम लोग आ जाते हैं, मैं कौन सी कंपनी की मैं बात कर रहा हूँ। मैं अगेन कहना चाहूँगा, मैं ऐसे स्टॉक्स यूजुअली कवर नहीं करता हूँ, राइट। तो डेफिनेटली वो आपके पोर्टफोलियो में होंगे नहीं, बट स्टिल जो चीज़ें हम लोग को सीखने को मिलने वाली है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इन सभी चीज़ों को पूरी तरीके से देख लेना। कंपनी का नाम है दोस्तों birla tyre। Yes, birla tyre limited दोस्तों आज के दिन आप देख सकते हैं आठ परसेंट वैसे ही क्रैश हो चुका है। पाँच दिन की बात करें तो साढ़े तेरह, चौदह परसेंट डाउन है। एक महीने की बात करें तो चालीस परसेंट डाउन है। छः महीने की बात करें तो forty one, forty two percent. So सिर्फ गिरावट ही देखने को मिल रही है, बट इसका मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखोगे तो आप देख सकते हैं, ये देखिए यहाँ पे ये कंपनी बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुई थी। क्यों पता है? क्योंकि इस कंपनी ने तभी सोलह सौ परसेंट के रिटर्न्स दिए थे। कुछ शॉर्ट पीरियड स्पैम में, राइट। अभी ये 1600% के रिटर्न सब कुछ रिटर्न होने के बाद हम लोग जरूर बोल सकते हैं कि ये देखो 1600% के रिटर्न बन गए करके, बट क्या हम लोग एग्जैक्टली यहाँ पे आइडेंटिफाई कर सकते हैं या फिर यहाँ पे एग्जिट कर सकते हैं? ये तो सिर्फ ऑपरेटर ही करते हैं। और ये जो स्टॉक ऊपर गया था ये सर्किट में ऊपर गया था, मतलब किसी भी रिटेलर्स को मिला नहीं। और रिटेलर को कब मिलता है? यस बिल्कुल सही, यहाँ पे टॉप लेवल पे जब उन्होंने पंप के बाद डंप किया एंड उसके बाद रिटेलर इंतजार कर रहा है। बाद में यहाँ पे एक और उम्मीद जगाई गई थी तो और रिटेलर्स आ गए, तो ये एक और बार यहाँ पे रिटेलर्स को पीटा गया और उसके बाद तो रिटेलर्स अभी तक इंतजार कर रहे हैं। और ऐसी न्यूज़ अभी सामने आ चुकी है दोस्तों कि ये कंपनी बंद होने यहाँ पे जा रही है। सो इसी से रिलेटेड सारी बातें अभी मैं आप लोगों को यहाँ पे बताने वाला हूँ। जैसे मैं बार बार कहता हूँ दोस्तों, बहुत सारे लोग तभी भी कहते थे सर ये देखिए यहाँ पे 1600% के रिटर्न्स बन गए, राइट, क्या फ़ायदा सर हम लोग ये अच्छे अच्छे स्टॉक में इन्वेस्ट करते, इससे अच्छा इसी में इन्वेस्ट किया होता। तो आप देख सकते हो दोस्तों रिजल्ट क्या रहता है, ये खत्म होने के बाद लगता है अरे 1600% रिटर्न, बट क्या आप एग्जैक्टली टॉप बॉटम आइडेंटिफाई कर सकते हो? कोई भी नहीं कर सकता, सिर्फ ऑपरेटर जिसके पास बहुत ज़्यादा पैसा है, ऐसे लो वॉल्यूम वाले स्टॉक में वो ऐसे पंप एंड डंप का गेम यहाँ पे खेलते रहते। तो ठीक है, थोड़ा सा अभी हम लोग आ जाते हैं दोस्तों प्रॉपरली न्यूज़ के ऊपर, तो आप लोग न्यूज़ पढ़ सकते हैं। NCLT orders insolvency proceeding against Birla tyre. So यहाँ पे इसका अर्थ क्या है दोस्तों, इंसॉल्वेंसी प्रोसीडिंग मतलब यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं इंसॉल्वेंट, मैंने इससे पहले भी आप लोगों को कहा इंसॉल्वेंट का डेफिनेशन क्या होता है कि किसी भी कंपनी की लायबिलिटी उसके असेट से ज़्यादा हो जाती है तो वो कंपनी इंसॉल्वेंट मानी जाती है कि अब ये काम करने के लायक है नहीं, ये अगर किसी के साथ काम करने जाएगी तो ये सामने वाले को ही डुबा देगी। तो इसीलिए ऐसी कंपनी को क्या किया जाता है, यहाँ पे बंद करने से रिलेटेड यहाँ पे ऑर्डर हम लोग को फिलहाल तो देखने को मिल रहा है। सो प्रॉपरली चीज़ क्या है इसको अभी हम लोग को बहुत ही डिटेल में समझना है, तो मैं आसान भाषा में आप लोगों को समझाऊंगा क्योंकि बहुत सारी कानून की बातें यहाँ पे बताई हुई है। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं आर्टिकल के ऊपर हम लोग आ चुके हैं, क्या लिखा है यहाँ पे, नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल, जो एनसीएलटी हम लोग बोलते हैं ना, कंपनी में कोई भी झगड़ा होता है ना दोस्तों, कोई भी केस होता है तो वहाँ पे एनसीएलटी में सॉल्व हो जाता है, राइट। जो पब्लिकली जो होता है वो अलग कोर्ट में रहता है, अगर एक ही कोर्ट में हो गया तो इतनी मतलब खिचड़ी बन जाएगी तो कोर्ट के ऊपर प्रेशर आ जाएगा, तो इसलिए ये एक अलग अलग कोर्ट रहते हैं। सो एनसीएलटी मतलब क्या कि कंपनी से रिलेटेड कोई गड़बड़ हुई ना तो वो एनसीएलटी में जाएंगे, उनके अलग अलग कोर्ट रहते हैं। अगर आप एनसीएलटी के डिसीजन से खुश नहीं हो तो आप एनसीएलएटी नेक्स्ट कोर्ट रहता है, जैसे हमारे इधर कैसे रहता है district court, high court, supreme court, वैसे एनसीएलटी नहीं पसंद है आपका डिसीजन तो चलो एनसीएलएटी में जाओ, यहाँ का भी डिसीजन पसंद नहीं है तो आप चलो सुप्रीम कोर्ट में जाओ, तो ऐसी चीज़ें रहती है, ठीक है। सो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, NCLT has order what the initiation of insolvency proceeding against the Birla Tyre in a case filed by, किसने यहाँ पे केस फाइल किया है दोस्तों, multi business chemical firm SRF. दोस्तों एसआरएफ का मुझे तो नहीं लगता कोई इंट्रोडक्शन देने की ज़रूरत है, बट येस ये जो बिरला टायर कंपनी है दोस्तों इसने किसको चूना लगाया है, एसआरएफ लिमिटेड को चूना लगाया है, जो कि एक ऑपरेशनल क्रेडिटर है। यूजुअली हम लोगों ने यहाँ पे फाइनेंशियल क्रेडिटर देखा है। फाइनेंशियल क्रेडिटर मतलब कोई किसी बैंक का पैसा डुबाता है ना तो वो जाके बोल देता है कि अरे इस कंपनी को बंद करो। यहाँ पे आप देख सकते हो ऑपरेशनल क्रेडिटर मतलब इन्होंने कुछ सामान बीमान दिया होगा, राइट। तो इससे रिलेटेड उन्होंने वापस पैसा किया नहीं होगा, तो वो कितना पैसा उन्होंने नहीं किया होगा, उसका प्रिंसिपल इंटरेस्ट, वो सारी चीज़ें हम लोग अभी आगे जाके देख लेते हैं, बट अच्छा खासा अमाउंट रहेगा, मिनिमम एक करोड़ तो होना चाहिए, राइट, उसके ऊपर ही रहेगा, ठीक है। तो एस आर एफ लिमिटेड को यहाँ पे क्या किया, birla की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, birla टायर की हम लोग यहाँ पे बात करें तो उन्होंने फिलहाल यहाँ पे बैंड बजाई है, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। देन इसके बाद आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे जो आईआरपी रहता है, इंटरिम रिजोल्यूशन प्रोफेशनल, वो भी यहाँ पे मतलब अपॉइंट यहाँ पे कर दिया गया है, ठीक है। ये सारी बातें यहाँ पे चल जाती है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, देखिए इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड, ये सारी चीज़ें यहीं पे लिखी हुई है कि इसी के तहत ये सारी बातें अभी हम लोग को होते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाली है। जो बोर्ड भी रहेगा, बोर्ड मतलब कंपनी का मैनेजमेंट भी क्या हो गया यहाँ पे, सस्पेंड हो गया, सस्पेंड हो जाता है जब भी ये आईबीसी के अंदर आ जाती है ना चीज़ें दोस्तों, इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड, आपने कंपनी इतनी वाहियात तरीके से चलाई है कि आप कम लोगों को पैसे नहीं दे पा रहे हो, तो जो मैनेजमेंट है दोस्तों वो कॉम्पिटेंट नहीं है, इसलिए उसको क्या किया जाता है, तुरंत हटाया जाता है। और यहाँ पे फिलहाल तो एक नया पर्सन आईआरपी कोर्ट ने यहाँ पे अपॉइंट किया है, आप देख सकते हो। कोर्ट ने कहा है कि आप अभी फिलहाल इस कंपनी का यहाँ पे टेम्परेरी बेसिस के ऊपर क्या करोगे, चार्ज लोगे। टेम्परेरी क्यों? क्योंकि आप देख सकते हैं इंटरिम आरपी है, राइट। अभी इसको फाइनल आरपी भी वो करेंगे, वो वोटिंग प्रोसेस रहता है, उस इतना हम लोग डिटेल में नहीं जाएंगे। तो चलिए यहाँ पे देख लेते हैं एस आर एफ, आप देख सकते हो दोस्तों S R F had claim कितना डिफॉल्ट किया है इनका पेमेंट का, लगभग 16 करोड़, अप्रॉक्सीमेटली 15.84, मतलब 16 करोड़ इनका डूबा है हम लोग बोल सकते हैं, जिसमें प्रिंसिपल है 10 करोड़ के आसपास का और इंटरेस्ट है 5.78। सो यहाँ पे ये कम मतलब बोलते हैं ना पैसा इनका यहाँ पे डिफॉल्ट किया है, इसीलिए यहाँ पे उसके पास अधिक जो कंपनी रहती है उसके पास अधिकार रहता है भाई इसको अभी बंद किया जाए, यहाँ पे वो कोर्ट में जा सकते हैं। एंड ये फिलहाल हम लोग को कोर्ट में जाते हुए देखने को मिला है। अभी ऐसा कोई डायरेक्टली कोर्ट में नहीं जाता है, हर किसी को पैसा चाहिए, बट इन्होंने बहुत बार नोटिस भेजी होगी, रिप्लाई ही प्रॉपरली नहीं आएगा। तो ये सारी चीज़ें बाद में हम लोग को आखिरी चरण तो यही रहता है, फिर फाइनल डिसीजन कि बंद कर दो अभी, और मतलब बोलते हैं ना पानी सर के ऊपर चला गया, सो वो चीज़ यहाँ पे हो चुकी है। सो अभी आप देख सकते हो दोस्तों क्या लिखा है, देखिए द ट्रिब्यूनल, ट्रिब्यूनल मतलब कोर्ट यहाँ पे बात कर रहा है दोस्तों, क्या लिखा है, The tribunal said it was, uh, satisfied upon the basis of a documents including the pleading of an parties as a default has occurred and observed there is a no payment of the unpaid operational debt and also there is an, uh, admission of this by the Birla Tyre the corporate debtor. Okay, मतलब आप लोगों को समझ में आया कि देखिए कैसा होता है कि केस करना है ना दोस्तों, कोई किसी के ऊपर मतलब बोलते हैं ना मुंह उठा के भी केस कर देगा, राइट। कल जाके मैं रिलायंस के ऊपर भी केस कर दूंगा, अरे इसको भी बंद कर दो, कोई भी कर सकता है ना ऐसा, राइट। तो दोस्तों यहाँ पे अगर कोई भी अगर ये देखिए एस आर एफ ने यहाँ पे क्या किया कि ये कोर्ट में चले गए कि birla टायर के अगेंस्ट कि भाई इसको बंद कर दो करके। अभी कोर्ट ऐसा थोड़ी ना सुनेगा, कोर्ट क्या करता है लगभग लगभग फिर क्या करता है 14 डेज का टाइम लेता है। If I am not wrong 14 days ही रहेगा आप, क्योंकि कानून में चेंज होते रहते। 14 डेज का टाइम किसके लिए होता है कि ये एस आर एफ ने ये जो आरोप लगाया है किसके ऊपर, birla टायर एक कंपनी बंद करने को बोल रहे हैं, तो वो सही है या नहीं वो तो चेक करना चाहिए। सो दोस्तों आप देख सकते हैं, देखिए ट्रिब्यूनल ने यही बातें बोली, मतलब कोर्ट ने भी ये एक्सेप्ट किया है कि वो सेटिस्फाइड है कि जो भी डॉक्यूमेंट्स उन्होंने प्रोवाइड किए एसआरएफ ने कि ये जो डिफ़ॉल्ट हुआ है वो बिल्कुल ट्रू है और जेन्यू है। एंड हम लोग यहाँ पे मतलब जेन्यून है। एंड यहाँ पे जो birla टायर है यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि इन्होंने यहाँ पे डिफ़ॉल्ट किया है, तो अभी इनको यहाँ पे मतलब केस एक्सेप्ट हो गया है, आप लोग बेसिकली ये बोल सकते हो, राइट। आप लोगों ने सुने होंगे झूठी केसेस डालते हैं, राइट। सो कोर्ट में वो केस एक्सेप्ट होना चाहिए। तो यहाँ पे एनसीएलटी की अगर मैं बात करूँ, अगर आप कंपनी बंद करने के लिए आईबीसी के अंदर जाते हो तो 14 डेज का टाइम रहता है, वो कोर्ट चेक करता है डॉक्यूमेंट्स, तो वो भी उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया। उन्होंने कहा कि एसआरएफ जो भी बोल रहा है बिल्कुल सेटिस्फाइड है कोर्ट, एंड इन्होंने उनका केस यहाँ पे एक्सेप्ट भी कर लिया कि अभी अभी इस birla टायर का क्या किया जाए, अभी वो कानून के हिसाब से प्रोसीजिंग, प्रोसीडिंग जो रहती है वो हम लोग को देखने को मिल जाएगी। सो दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं यही सारी चीज़ें बताई हुई है कि एसआरएफ ने कैसे यहाँ पे किया, ये ऑपरेशनल क्रेडिटर है सेक्शन 9 के अंदर, आईबीसी 2016 के अंदर ये सब कुछ किया। एंड उसी के साथ साथ ये जो birla टायर है ना, जो जिसको हम लोग कॉर्पोरेट डेटर बोलते हैं, इन्होंने इस चीज़ को एडमिट भी किया है और कर, करेंगे ही ना, इतना सब कुछ प्रूफ है, थोड़ी ना ऐसा बोलेंगे फेंके करके। तो हम लोग कह सकते हैं यहाँ पे मतलब birla टायर का कभी भी बैंड यहाँ पे बच सकता है दोस्तों। यहाँ पे मतलब ये birla टायर अगर इससे रिलेटेड कोई आपको मैसेजेस आते हैं, एसएमएस आते हैं कि खरीदो करके नेक्स्ट एमआरएफ बनेगा, ये टायर कंपनी रॉकेट बनेगी, ऐसा कुछ भी भरोसा रखना नहीं है दोस्तों। पूरा तरीके से आप लोगों को फंसाने वाला वो मैसेज रहेगा, ये अभी से मैं आप लोगों को बता के रख रहा हूँ। सो दोस्तों जितना इंपॉर्टेंट था वो मैंने बता दिया। अभी इसके आगे वो सारा पूरा कहानी बताया कि उन्होंने कैसे पहले नोटिस भेजा एंड ऑल दैट, जितना इंपॉर्टेंट था मैंने आप लोगों को यहाँ पे बता दिया है। सो बताने का मकसद क्या है कि birla टायर अभी इस कंपनी के बैंड कभी भी बच सकते हैं, जैसे कि फ्यूचर रिटेल हम लोगों को कैसे देखने को मिला है वैसे कभी भी हो सकता है। अभी ये कंपनी क्या ऐसे रातों रात परफॉर्मेंस दिखाते बिल्कुल नहीं। अभी जो बोरिंग चीज़ें मैं आप लोगों को बताता हूँ ना, बहुत सारे लोगों के कमेंट सेक्शन में बातें आती है, सर बहुत बोरिंग चीज़ें ये बैलेंस शीट क्या पढ़ने का। ये देखिए रिजर्व देखिए बैलेंस शीट में माइनस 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 चार सौ सात सौ तेरह सौ करोड़, मतलब कंपनी सिर्फ लॉस ही लॉस दिखा रही है। सो ऐसे मतलब मैं आगे जाना भी पसंद नहीं करूंगा। रिजर्व ही इतने हेवी नेगेटिविटी में चल रहे हैं। कर्जे की बात करें, चलो डेट फ्री कर्जा है, ये जो मैं हमेशा बोलता हूँ ना कि डेट फ्री कंपनी इसका अर्थ ये नहीं कि सब कुछ ठीक ही रहेगा करके कि जाके ब्लाइंडली निवेश करो। शॉर्ट टर्म बोरिंग भी भले हम लोगों को देखने को यहाँ पे मिल रही है, जो कि आप लोग चेक कर सकते हैं। एंड कैश यहाँ पे क्या रहेगा कंपनी के पास कुछ भी नहीं है। सो डेफिनेटली हम लोग कह सकते हैं दोस्तों ये कंपनी कैसी है। एंड प्रमोटर होल्डिंग देख लेना दोस्तों, अभी फिफ्टी परसेंट का कितना हो गया, फोर्टी एट परसेंट। अभी ये देखिए फिफ्टी थ्री का फिफ्टी, देन अभी फोर्टी एट देखने को मिल रहा है। अभी धीमे धीमे करके देखो प्रमोटर निकलने की कोशिश करेंगे। एंड यहाँ पे पब्लिक देख लेना अभी forty six point eight six है, अभी फोर्टी फाइव था। अभी सिर्फ यहाँ पे फोकस रख लेना, आने वाले समय में पब्लिक यहाँ पे फिफ्टी, फिफ्टी फाइव, सिक्सटी, सिक्सटी फाइव धीमे धीमे स्टार्ट हो जाएगा, आप देख लेना यहाँ पे, राइट। प्लस यहाँ पे प्रमोटर की बहुत सारी होल्डिंग थर्टी परसेंट के ऊपर हम लोग को गिरवी भी देखने को यहाँ पे मिल रही है। एंड यहाँ पे कंपनी का प्रॉफिट एंड लॉस भी अगर आप देखोगे, जो मैं हर वीडियो में ये सारी चीज़ें क्यों कवर करता हूँ, ये देखिए कंपनी सिर्फ loss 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 ही दिखा रही है। और ये देखिए पी एन एल देख लेना, कंपनी सिर्फ लॉस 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 ही दिखा रही है। सो ऐसे कंपनी में कौन इन्वेस्ट करेगा? वही इन्वेस्ट करते हैं जो बिना नॉलेज के सिर्फ पैसों से प्यार होता है उनको, बस डायरेक्टली जाके इन्वेस्ट कर लेते हैं बिना सोचे समझे और बाद में फंस जाते हैं। ये देखिए यहाँ पे लगभग थर्टी परसेंट से ज़्यादा प्रमोटर की होल्डिंग क्या है, गिरवी भी है। सो हम लोग डेफिनेटली यहाँ पे कह सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे जिन लोगों ने भी पैसा लगाया होगा बहुत ही बुरी तरीके से हालत उनकी यहाँ पे होने वाली है। एंड इसीलिए ऐसे पेनी स्टॉक दोस्तों, इसीलिए फंडामेंटल्स क्यों इंपॉर्टेंट होते हैं, राइट। जैसे मैं बार बार कहता हूँ, पैसा लगाना कोई बड़ी बात नहीं, आप किसी भी स्टॉक में जाके पैसा लगा सकते हो, बट उसके बाद चैन की नींद आनी चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि सुबह सवा नौ बजे ये मेरी कंपनी खत्म तो नहीं हो जाएगी, लोअर सर्किट के ऊपर लोअर सर्किट तो नहीं लगेंगे। तो इसको इन्वेस्टमेंट बोलते हैं दोस्तों। अच्छे स्टॉक में इन्वेस्ट कर मतलब करना आना चाहिए, ऐसे किसी भी स्टॉक में जाने का नहीं जहाँ पे हम लोगों को इतने ज़्यादा डाउटफुल देखने को मिल जाते हैं। एंड आज आप देख सकते हो दोस्तों, इस कंपनी की भी हालत बहुत ही ख़राब होते हुए देखने को मिलने वाली है। कंपनी का मार्केट कैप भी देख लेना, micro cap company, ultra micro cap, 200 crore का ही मार्केट कैप है, राइट। सो हम लोग ज़रूर कह सकते हैं कि अभी birla टायर इस कंपनी से जितनी हो सकते हैं दूरी बना के रख लेना। कोर्ट में जा चुका है, एनसीएलटी कोर्ट ने सारी चीज़ें एक्सेप्ट भी की है। अभी आगे जाके क्या होता है भगवान ही जाने। यहाँ पे दो ही ऑप्शन होते हैं, वापस इसको कमबैक किया जाए, राइट, वो अलग प्रोसीजर रहता है, या फिर इसको बंद किया जाए। बट हम लोगों को ऐसे स्टॉक में जाना ही नहीं है, ये मैं बहुत बार आप लोगों को यहाँ पे बता चुका हूँ। बट फिर भी जाकर देख लेना दोस्तों, अभी मंथली ट्रैक कर लेना, रिटेल इन्वेस्टर देखिए कितने दनादन यहाँ पे बाइंग करना शुरू कर देंगे नेक्स्ट एमआरएफ बोल बोल के। सो जितना हो सके रिटेलर्स के साथ ये वीडियो शेयर कर देना, तो काश उनका पैसा भी यहाँ पे बच जाएगा। सो आशा करता हूँ दोस्तों आप लोगों का वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। सारी बातें अगर आप लोगों को समझ में आई होगी तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। डीमैट अकाउंट अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में 25 वीडियो की लिस्ट आप लोगों को बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम और कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है ये मुझे जरूर बता देना। तो 25 वीडियो की लिस्ट हफ्ते भर के अंदर अंदर आप लोगों को मिल जाएंगे। दो अकाउंट है, Zerodha एंड Upstox, जिसके साथ जाना चाहते हो आप जा सकते हैं। Zerodha में ब्रोकरेज फ्री है, मतलब लॉन्ग टर्म के लिए, एंड अकाउंट ओपनिंग चार्जेस जरूर लगता है। Upstox में अकाउंट ओपनिंग चार्जेस बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। ये ऑफर कब तक चलेगा पता नहीं, बट आप चाहो तो इस ऑफर का फायदा भी उठा सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।